Bollywood से इस वक्त एक बहुत बुरी खबर सामने आ रही है। मशहूर दिग्गज एक्टर जावेद खान अमरोही का निधन हो गया है। वो सत्तर साल के थे। अंदाज अपना अपना और लगान में उनके निभाए गए किरदार को शायद कोई नहीं भुला पाएगा। वो लोगों के दिल में एक ऐसी जगह बनाकर चले गए हैं जिसे भुला पाना नामुमकिन सा हो गया है। अपनी अदाकारी से जावेद फ़िल्म जगत के बेहतरीन साइड एक्टर रहे। जावेद उस कैटेगरी के एक्टर थे जिनका नाम शायद ज़्यादा लोग नहीं जानते थे, लेकिन उनके निभाए गए किरदार लोगों को हमेशा याद थे। Bollywood में न जाने कितने साइड एक्टर है, उनमें से कुछ एक्टर तो ऐसे होते हैं जो दर्शकों का दिल जीत लेते हैं और जावेद अमरोही उन्हीं में से एक है। जावेद ने अपने पूरे करियर में डेढ़ सौ से भी ज़्यादा फ़िल्मों और टीवी सीरियलों में काम किया है, लेकिन बढ़ती उम्र की वजह से उन्होंने काम करना कम कर दिया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जावेद सांस लेने की किसी बीमारी से ग्रसित थे। पिछले साल भर से वो बिस्तर पर ही थे। उन्हें सांता क्रूज के सूर्या नर्सिंग होम में भर्ती कराया गया था, जहां उन्होंने अंतिम सांस ली। उनके दोनों फेफड़े फेल हो चुके थे। चौदह फरवरी शाम साढ़े छह बजे उन्हें ओसीवाड़ा के कब्रिस्तान में दफना दिया गया। जावेद खान को आखिरी बार साल 2020 में फ़िल्म सड़क टू के दौरान देखा गया, जिसमें जावेद ने पाकिया का रोल निभाया था। जावेद ने अपने दौर के सभी सुपरस्टार के साथ काम किया। उनके निधन की खबर सुनते ही फ़िल्म इंडस्ट्री में शोक की लहर दौड़ उठी है।